तो भाल लोग क्या हाल चाल मैं प्रफली आदा आपका स्वागत करता हूं अपने टेक चनल डीजी आदो पर एंड इन टूडेस वीडियो में हर बार की तरह आगे हूं आपको कुछ लेटेस्ट टेक की बाते बता नहीं तो गाइस वीडियो के लाश्तर जो देखिए और अग पुराने वीडियो जो कि तक की बात की थी उसमें हम लोग ने आपको बताया था कि एक वाट्सअप पर नयाब जल्द ही फ्यूचर आप सकते हैं जिसमें मतलब आप एक वाट्सअप अकाउंट को सेव्डल मल्टिपल डिवाइजर में यूज कर सकते हैं मेंस अगर आपको आप बत करते अपने सेकेंट की बात की जो कि यह Facebook messenger privacy की एक यह उन्होंने एक नए सिक्यार्टी प्राइविसी डाली है कि आगर आप लोग मेशेंजर को लॉकत करना चाहते हैं तो आप लॉक कर सकते हैं अगर आप ilphone यूज करते हैं तो फिर आप फिर आप इस यास एक मेंबर सिप है कि अगर आपनों नेट्फिक्स यूज नहीं करने सकते हैं कुछ मंत के लिए जच लाइक फाइफ तो उन लोग की लिमिट है कि 10 मंत के लिए आपने नेट्फिक मंबर सुपको पॉस कर सकते हैं उसको कैंसल करने की जगा तो बस आपको पैसा तो रिफर की तरफ से तो जंब बात्री चल लीए थी वैसे में टिक्टॉक की टिक टॉक बैंड हो गाया फिर नहीं तो गवर्णमेंट ने एक सेडिय में मतलब जो गुववर्मन्ट डिवाइसे गोवर्मन्मेंट पिपुल्स हैं तो उन लोग के लिए टिक्टॉक बैं कर दियागा ह कि मतलब कुछ security मतलब reveal ना हो पाए बाहर ना हो पाए लीग ना हो पाए अब देखते हैं कि country में कब बैन होता है तो बैन होई जाए तो अच्छा लगेगा यार मन को तो guys अब बात करते हैं नाए device launch के बार में जो की है बोरो से शुरुक्षा UV kit पतल आप जो भी समान रोज बाहर ले जाते हैं from mobile phone to keys or something else तो उस चीजों को disinfect करने के लिए आप इसमें रख सकते हैं रखने के बाद UV light से यह disinfect कर देंगे अच्छा गरसा average size box है तापकि जो भी समान है वो इसमें आई जाएंगे तो चलिए बात करते हैं हर एक PUBG लवर के dream phone के बारे में यार मेरे को भी अच्छा लगता है और उसका नाम है ASUS ROG 3 the gaming beast तो गाईज यह कल ही launch हो चुका है और इसके specs मेरे blog channel पे आ जाएंगे link नीचे description box में जाके पढ़िए इसके specs जाने के लिए आप मेरे blog channel पे जा सकते हैं लिंक आप डिस्क्रिप्स बॉक में में जाएगी तो गाईज अब बात करते हैं उन 59 apps के बारे में जो कि बैन हो चुके हैं इंडिया में और उनके जो app developers हैं तो उनको इंडियन government ने notice दे दिया है कि अगर आप कुछ भी करके उन apps को वापिस इंडिया में पधाने की कोशिस करते हैं तो कुछ हम सकत कदम उठा लेंगा मतब सावधान रहें वहना सावधानी हटी तो दुर घटना घटी तो गाइस अब बात करते हैं अपने पपजी मोबाइल लाइट के नए अपडेट के बारे में येस 25 जुलाई को इनलों के फर्स्ट अनिवर्सरी एनलों के एक साल का हो जाएगा पपजी मोबाइल लाइट एंड उस दिन यार कुछ बड़ा अपडेट आ सकता है तो गाइस तो देखा कि क्या के चीज़े आ नहीं है तो इसमें TDM में नहीं मैप, रून्स वाला एंड लेजगरा फ्युचर, स्कोप सेटिंग और बहुत कुछ आ रहा है इनकी अनिवर्सरी ब्लॉग लिंक की डिस्क्रिप्शन मस्ट रीड हैसा प्रॉब्लम कि हम लोग कोई टुटो इसमें होता है बर्ड मतब उसका साइज कर्श्टुमाइज करने में कुछ प्रॉब्लम आती है तो फिर यह एप है इसका नाम है स्ट्रीम इसका फुन निमें लिंक आपको डिस्क्रिप्शन वाप में मिल जाएगा तो आप कोई रैंटम म्यूजिक वीडियो या फिर कुछ जैसे कि यहां पर किनार प्लेवन लगता है आप उसकी पोजिशन कर सकते हैं कि आपको कहां सेट करना है अगर आप इसका साइज को स्टोमाइज करना चाहते हैं तो यह जो थी डॉट टाइप करें थी लाइन उस पर टाप करिए दें गो टू सेटिंग एंड उसके बाद व इसके बाद आप टाइप कीजिए पॉप प्लेयर साइज इसके बाद आप जो भी साइज है उसको चूज कर सकते हैं स्मॉल मीडियम बिग मैक्स तुमारे ऐसे आपको स्टमाइज कर सकते हैं और को टूटोरियल लूंक हो तो आप उठा के और पेस्ट करके उस टूटोरियल को देखके अपनी इडिटिंग याफ जो भी एक कर सकते हैं तो गाइस आज की वीडियो के लिए बास इतना ही आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएंगी आपको यह टेक्नीज पसंद आई की नहीं आई कमेंट सेक्शन बताएगे जिरू अगर आई तो गाइस लाइक ए कर दो कर दो कर दो